कहानी की सुरुवात होती है बिली नाम के एक विजल से जो अपने बेश्ट फ्रेंज सोकराटीज नाम के एक लाइन के साथ मस्ती कर रहा होता है तभी उसे वहाँ हाइना पूप मिलता है जिसे वह एक छड़ी की मदद से गोल्फ की तरह खेलने लगता है तभी वहाँ उसकी वाइब बोनी आती है और उसे कहते हैं कि वह पानी लाने के लिए जाने वाला था पर वो यहाँ टाइम पास करने में लगा हुआ है वहाँ उस जंगल के कुईन हाथी उनके पास आती है और कहते है कि इस साल उनकी नदियों में पानी नहीं आया है जबकि हर साल तो इस समय तक नदियों में पानी आ जाता था पर पता नहीं इस साल क्या हुआ यहां से सीन सिफ्ट होती है और हम चाल्स नाम की एक चिकेन को दिखते हैं जिसे कुछी देर में उसका सर्फ डिनर में बदलने वाला होता है पर वो किसी तरह से अपने आपको छुड़ा कर वहां से भाग जाता है वो उसकी सिप से बाहर कूद कर एक छोटी से बोट में आ जाता है जहां उसे और भी कुछ एनिमल्स उस बोट पे मिलते हैं उन सारे एन इंसानों के कदम नहीं पड़े हैं चाल्स उन सबसे कहता है कि वो उन सब को उस जगह तक ले जाने में उनकी मदद करेगा इधर सेवेना की क्यूइन सबसे कह रही होती है कि उनके पास खाने का स्टॉक्स भी खतम हो रहा है और पानी के छोटे छोटे तालाब भी लगबग सूख चुके हैं और अगर ऐसे ही हालात रहे तो उन्हें सर्वाइब करना मुस्किल हो जाएगा चाल्स और उसकी टीम भी सेवेना की खोज करते हुए उसके बहुत करीब पहुँच चुके थे बिली पानी की तालास में आगे बढ़ रहा था उसे अपनी फैमली के लिए प दोस्तों के सामने अपने डैड की बहुत तारीफ कर रहा था तब ही वो सब देखते हैं कि बिली पानी को लेकर भागता हुआ आ रहा है और उसके पीछे बैफैलो का एक ग्रूप पड़ा हुआ है जूनियर खुस हो जाता है कि उसके डैड इतने मुसीबतों का सामना करते ह उसके लिए पानी लेकर आ रहे हैं पर उन बैफैलो की वज़ा से बिली का सारा पानी बह जाता है जूनियर के दोस्त उसका मजाक उणाने लगते हैं वो बहुत उदास हो जाता है उसे मनाने के लिए बिली उसके पास जाता है पर वो बहुत गुस्से में होता है और वो बि बिली अपने दोस्स सोक्राटीज के पास जाता है और कहता है कि उसे उसके साथ पानी की तलास में जाना होगा क्योंकि उसकी फैमिली को पानी की जरुरत है और उसे अपने बेटे जुनियर को भी दिखाना है कि वो एक लूजर नहीं है सोक्राटीज उससे कहता है कि वो कहीं जाने वाला है क्योंकि वो यहां बहुत खुस है बिली अकेले ही जाने लगता है सोकरटीज उससे बताता है कि जब तुम रीवर बेट को फॉलो करते हुए आगे बढ़ोगे तब तुम्हें वैली अप देद को पार करना होगा यह सुनकर बिली बहुत डर जाता है वो उससे पूचता है कि यह वैली अप देद क्या है सोकरटीज उससे कहता है कि बहुत साल पहले वो उस वैली में गया था वहां बहुत ही खतरनाक जानवर रहता है जो वहां आने वाले को जिंदा नहीं छोड़ता है वो कहता है कि उसे अपनी जान की परवा है इसलिए वो उसके करते हैं पर फिर भी बिली हिम्मत करके वैली के अंदर चला जाता है वो जगह उसे बहुत भी डरावना लग रहा होता है तभी कुछ दिरबाद उसे कुछ डरावनी आवाज सुनाई देती है वो पीछे देखता है तो खुस हो जाता है क्योंकि सुकरेटीस था वहाँ पे उसका डर भी अब बहुत कम हो जाता है वो लोग जल्दी से भाग कर उस वैली को पार करने लगते हैं पर कुछ दिरबादी बिली को वहाँ एक बड़ा सा काला तेंदुआ दिखाई देता है जो उसकी तरह बढ़ रहा होता है पर अचानक से वो देखता है कि तेंदुआ डर से भागने लगा है वो कुछ समझ नहीं पाता है तभी वो अपने पीछे देखता है वहाँ बड़ा सा एक पोलर भीया था जिसकी डर की वज़ा से वो तेंदुआ भागा था सोक्राटीस भी वहाँ आ जाता है वो लोग वहाँ चाल से और उसकी बागी टीम से मिलते हैं रात को वो सब वहीं आराम करते हैं वहाँ सोक्राटीस बिली को बताता है कि कई साल पहले वो अपने भाई के साथ इस वैली में आया था पर अचानक से किसी ने उसके भाई को मार दिया उसने उस दिन वहाई एक अलग क्रियेचर को दिखा जिसे इंसान कहते हैं सुबह चाल सब को उठाता है वो बियर उनसे कहता है कि अब वो और कहीं नहीं जा सकता क्योंकि वो बहुत ज़्यादा थक चुका है चाल सबने दो एनिमल टॉबी और असमाईली को बिली के साथ पानी ढूंडने के लिए भेज़ता है और वो उन दोनों टटल के साथ बियर के साथ ही रहेगा वो चारों वहाँ से आगे बढ़ जाते हैं और बहुत जल्द वो उस वैली के अंत तक पहुंच जाते हैं उन सब को वहाँ एक बड़ा सा डैम दिखाई देता है उसी डैम की वज़े से उनकी नदियों का पानी रुका हुआ था वो सब छुपते हुए डैम के ऊपर जाते हैं वहाँ वो देखते हैं कि नदि का सारा पानी यहाँ पे किसी ने कैद करके रखा हुआ है वहीं डैम के पास एक इडन पारडाइज नाम का होटेल था जहां आज बहुत से देश के लोग क्लाइमिट चेंज की मीटिंग अटेंड करने के लिए आने वाले थे उस होटेल का मालिक वहाँ आये हुए डेलिगेट्स को अपने होटेल में अपना पालतो मंकी टोटो से उनका वेलकम कराता है इधर एक वाटर बोट के सारे वो चारो एनिमल होटल तक पहुंच जाते हैं वो सब होटेल के अंदर जाकर मस्ती करने लगते हैं बिली और सोकराटीस वहाँ के कांफरेंस रूम में पहुंच जाता है जिसे देखकर वहाँ के सारे लोग बहुत डर जाते हैं वो तुरंत होटल के ओनर को कॉल करते हैं ओनर वहाँ का हंटर को आवाज देता है हंटर अपनी बंदूग लेकर वहाँ आता है और बिली को सूट करने लगता है बिली उससे बचने के लिए वहाँ के पूल में गिर जाता है पर वो हंटर वहाँ का एजिक्सन बटन दबा देता है जिससे बिली डैम के पाइप से होते हुए बाहर गिर जाता है पर वहाँ उसे टोटो बचा लेता है तोटो उन्स अभी एनिमल को हंटर से बचाने के लिए उस होटल के एक रूम में उन्हें छुपा देता है पर वो सारे मिलकर उस होटल के कमरे को पूरी तरह से बरबाद कर देते हैं तोटो उन्हें समझाने आता है कि ऐसा करने से वो अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं बिली उससे कहता है कि वो लोग यहां छुपे नहीं रह सकते क्यूंकि उन्हें उनकी फैमली के लिए पानी लेके जाना है तोटों से कहता है कि उन्हें डैम के flood gates को खोलना होगा जिससे उनकी नदियों में वापस से पानी जाने लगेगा तोटों सब को लेकर डैम के motor room में पहुंचता है बिली flood gates को खोलनी की कोसिस करने लगता है तभी वहाँ वो hunter आता है और सुक्रेटीस को सूट करके बेहुस कर देता है बिली से वहाँ का एक बटन दब जाता है जिसकी वज़ा से flood gates खोलने लगता है और वो भी उसमें गिर कर बहने लगता है और उसमें वैकर वो वहाँ से बाहर निकल जाता है टोबी और असमाइली भी उसके थुरू ही बाहर आ जाते है वो hunter जल्दी से flood gate को बंद करता है और उन सब को माने के लिए अपनी जीप लेकर उनके पास पहुंचता है वो सब भागने लगते हैं वो अपनी जीप से उनका पीच्छा कर रहा होता है पर चार्स उन दोनों टर्टल की मदद से उसकी जीप को पलड़ देता है सुकराटीस को उन लोगों ने एक पिंजरे में कैद करके रखा हुआ था वो उसे लास विगास के किसी जू को बेचने वाले थे चार्स वहां के बाकी सभी एनिमल से कहता है कि उसे सेवेना के सभी एनिमल से जाकर बात करनी चाहिए और उन सब को यहां बुला कर इस डैम को तोड़ देना चाहिए वो सब वापस से सेवेना जाते हैं और सारे एनिमल को इकठा करके बताते हैं कि कैसे इंसानों ने उसके जंगल में आने वाले पानी को डैम में कैद करके रखा हुआ है और अगर अभी उन्होंने कुछ नहीं किया तो वो लोग बहुत जल्द खत्म हो जाएंगे और अगले दिन हम बहुत से जानवरों के जंड को डैम की तरफ बढ़ते हुए देखते हैं पर उनके साथ बैफैलो और राइनो का गुरूप नहीं था क्योंकि वो उनका साथ देने से मना कर देते हैं वो सारे एनिमल डैम के करीब पहुँच चुके थे तब ही वो हंटर एक प्लेन में बैट कर वहां आता है वो उन पर एक मिसाइल दागने वाला होता है पर तब ही वो देखता है कि उसके पीछे टोटो है वो से माने लगता है और गलती से बटन दबने की वज़े से वो मिसाइल वहां के डैम के पाइप के अंदर चली जाती है पर वो फटती नहीं है तोटो किसी तरह उस प्लेन को लैंड करवाता है उस होटेल के मालिक का बेटा माया सोक्राटेज को उसके पिंजरे से आजाद कर देता है और इधर चाल्स अपने एनिमल्स को डैम पे अटेक करने को कहता है सब अपनी पूरी ताकत के साथ डैम को तोडने की कोसे इसकरने लगते है तब ही वो देखते हैं कि बफैलो और रैनो के टीम उनकी मदद के लिए आई है वो सारे उस डैम को तोडने लगते हैं डैम अब थोड़ा सा हिलने लगा था पर इतना काफी नहीं था तब ही बिली को वहाँ एक हाइना पूप दिखाई देता है वो तुरंत एक लगडी के डंडे से उसे गोल्फ की तरह ही सौट मारता है और वो सीधा जाकर के डैम के होल में उस मिसाइल को लगती है और वो फट जाती है डैम अब तूटने लगता है उसमें से पानी के फुआरे आने लगती है और फाइनली पूरा डैम तूट जाता है सारे जानवर उसमें बहकर जंगल की तरब जाने लगते है सुकरेटीस भी बिली के पास आ चुका था और उस दिन के बाद सैवेना में कभी पानी की कमी नहीं हुई सारे जानवर वाँ खुसी खुसी रहने लगे माया और उसके डैड भी ये देख कर खुस थे और इसी के साथ ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है तो वीडियो अगर अच्छी लगे हो तो प्लीज डू लाइक और शेर दे वीडियो और प्लीज सब्सक्राब तो मैं चैनल और प्रेश देट बेल आइकन